हेलो स्टूडेंट्स, देखिए समझते हैं अपने एक और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट derivation को, जो कि है magnetic force on a current carrying conductor. Suppose, मान लीजिए कोई एक्सटर्नल magnetic field B है, उसमें कोई conductor रखा हुआ है जिसकी लेंथ एल है और area of cross section A है। क्लियर? अब देखिए अगर ये कोई conductor है, इसमें हमने मान लिया कोई current carrying conductor, current carrying मतलब इसमें करंट फ्लो कर रही है। सपोज मान ली करंट की डायरेक्शन ये है, अगर करंट की डायरेक्शन ये है तो जो इसमें इलेक्ट्रॉन्स हैं, जो फ्री इलेक्ट्रॉन्स हैं conductor में, उनकी जो ड्रिफ्ट वेलोसिटी होगी इलेक्ट्रॉन की, वो क्या होगी, करंट के अपोजिट। ये बात तो हमको पता ही है, current always moves opposite to the direction of the current, मतलब करंट के अपोजिट इलेक्ट्रॉन चलते हैं और इलेक्ट्रॉन के मोशन के अपोजिट करंट होती है। तो करंट इस डायरेक्शन में है और इनकी ड्रिफ्ट वेलोसिटी जो इलेक्ट्रॉन की वो इस डायरेक्शन में होगी, जैसा कि दिखाया गया है। क्लियर? तो v हमने मान ली इसकी ड्रिफ्ट वेलोसिटी है और किसी एंगल थीटा पर ये conductor रखा हुआ है एक्सटर्नल magnetic field से। तो अब देखिए अगर हम बात करें केवल एक इलेक्ट्रॉन की, तो हमको पता है देखिए एक charged particle पर जो force लगता है magnetic field में, अगर वो v velocity से चल रहा हो तो उस पर लगने वाला जो force होता है उसका फॉर्मूला पता है हमें क्या होता है, Q V cross B। हम जानते हैं since force on electron F equal to, देखिए फॉर्मूला हमारा क्या होता है, F is equal to Q V cross B। ये होता है force का फॉर्मूला, जिसको हम क्या बोलते हैं, magnetic Lorentz force. तो magnetic field में लगने वाला force का फॉर्मूला ये होता है हमारा। अब देखिए इलेक्ट्रॉन है इस केस में, तो इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है हमारा क्या, माइनस का ई, तो माइनस का ई। वेलोसिटी हमने मान ली इसकी ड्रिफ्ट वेलोसिटी, तो वी डी हम लिख देते हैं, या हम केवल वी भी लिख सकते हैं, क्रॉस बी वेक्टर। क्लियर? तो ये एक इलेक्ट्रॉन पे लगने वाला force है। अगर हम बात करें इसमें जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, इलेक्ट्रॉन डेंसिटी को हम क्या बोलते हैं, इलेक्ट्रॉन पर यूनिट वॉल्यूम। तो हम मान लेते हैं let small n be the electron density, electron density, electron density को बोलते क्या है, number of electron per unit volume, number of electrons per unit volume. तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी हमने मान ली इसमें स्मॉल एन है। तो total of number of electron अगर हम निकालना चाहें, then Total number of electrons, electron density की फॉर्म में हम टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन निक-, निकालना चाहें तो देखिए कैसे निकालेंगे। हमको पता है इसकी लेंथ एल है, ए क्या है, एरिया ऑफ कंस्ट्रक्शन। तो वॉल्यूम अगर हम निकालना चाहें इस conductor का तो वॉल्यूम क्या होता है, length into area of construction, A into L. जैसे हमारा क्या होता है, पाई आर स्क्वायर इंटू एल, तो पाई आर स्क्वायर क्या होता है, एरिया ऑफ कंस्ट्रक्शन, तो ए इंटू एल हम लिख सकते हैं क्या है, इसका वॉल्यूम। अब देखिए यूनिट वॉल्यूम में हमें पता है, हमने मान ली इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसकी एन है, मतलब यूनिट वॉल्यूम में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन कितने हैं, स्मॉल एन। तो ए एल वॉल्यूम में कितने होंगे, इससे आप मल्टीप्लाई कर दीजिए तो कितना आ जाएगा, total number of electron. Then total number of electron कितने हो जाएंगे, मान लीजिए सपोज कैपिटल एन कंसीडर कर लेते हैं, कैपिटल एन इक्वल टू हमारे कितने हो जाएंगे, A L volume into electron density. मतलब यूनिट वॉल्यूम में एन है तो ए एल वॉल्यूम में कितने हो जाएंगे, इससे मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो ए एल एन हमारे टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। तो जो फोर्स लगेगा पूरे के पूरे conductor पे, तो याद रखिए फोर्स जो लगेगा वो टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पे जो फोर्स लगा होगा वही conductor पे फोर्स लगा होगा, क्योंकि conductor में है क्या, चार्ज पार्टिकल, और चार्ज पार्टिकल पे लगने वाला फोर्स ही तो conductor पे फोर्स होगा। तो देखिए फोर्स ऑन conductor हम लिख सकते हैं, now force on conductor is given by, given by, देखिए एक इलेक्ट्रॉन पे लगा है हमारा फोर्स, ये टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन पे कितना लगेगा, इससे मल्टीप्लाई हो जाएगी, F equal to A L N, और एक इलेक्ट्रॉन पे कितना लगा है हमारा, माइनस का ई वी डी वी। तो यहाँ लिख सकते हैं, देखिए माइनस इधर पुट कर देते हैं हम पहले ही, माइनस का ई और V D cross V vector. Clear. देखिए हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, एफ इक्वल टू, अगर हम इसे ऐसे लिख दें, देखिए ए एल, एल को उधर ले जाते हैं, ए एन ई, और ये जो माइनस है, माइनस और ये एल, इसको हम ब्रैकेट के अंदर ले जाते हैं। देखिए इसको ऐसे लिख सकते हैं, माइनस का L V D vector cross B vector, इसको ऐसे लिख सकते हैं। अब देखिए अगर हम, हमें पता है, अगर हम आई एल करंट एलिमेंट माने, if I L vector be the current element, अगर इसको हम माने क्या, करंट एलिमेंट, और हमको पता है जो करंट एलिमेंट की डायरेक्शन होती है वो किस डायरेक्शन में होती है, करंट की डायरेक्शन में। तो करंट एलिमेंट की डायरेक्शन हम कहाँ से लेते हैं, करंट की डायरेक्शन में लेते हैं। तो यहाँ से हमको पता है देखिए, और ड्रिफ्ट वेलोसिटी देखें तो करंट की कैसी है, अपोजिट, करंट इस डायरेक्शन में तो ड्रिफ्ट वेलोसिटी किस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में। तो हम देखें अगर एल को हम मतलब करंट एलिमेंट माने तो हम देखिए एल वेक्टर वी डी को हम लिख सकते हैं माइनस का L into V D vector, क्योंकि करंट देखिए एल की डायरेक्शन किस डायरेक्शन में होगी, जिस डायरेक्शन में करंट होगा, और ड्रिफ्ट वेलोसिटी करंट के कैसी है, अपोजिट, करंट के अपोजिट मतलब एल के भी अपोजिट होगी। क्लियर, क्योंकि करंट जिस डायरेक्शन में उसी डायरेक्शन में हम क्या लेंगे, एल वेक्टर की डायरेक्शन, जिस डायरेक्शन में करंट है, क्योंकि करंट तो स्केलर क्वांटिटी होती है, करंट की तो डायरेक्शन लेते नहीं है, तो एल वेक्टर और करंट की डायरेक्शन कैसी है, सेम, और ड्रिफ्ट वेलोसिटी करंट के अपोजिट है। तो हम इस तरीके से लिखते हैं वी डी एल वेक्टर को अगर हम वी डी पे वेक्टर लगाएं तो माइनस का एल वी डी ले सकते हैं। तो यहाँ से देखिए माइनस का एल वी डी को हम वी डी वेक्टर को हटा के एल पर वेक्टर लेना चाहें तो माइनस के एल वी डी वेक्टर हम क्या ले सकते हैं, वी डी एल वेक्टर। तो इसको हम देखिए सिंपली ऐसे लिख सकते हैं, देन एफ इक्वल टू, इसको देखिए यहाँ से ए एन ई और इसको माइनस का एल वी डी वेक्टर हम क्या सकते हैं, V D into L vector, V D into L vector cross V vector. ये हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, देखिए एफ वी डी को आप बाहर ले लीजिए, वी डी, और यहाँ से देखिए ई एन ए, ये क्या बन जाएगा ई एन ए। अब ये वीना वाला फॉर्मूला मैंने आपको बताया था, वी डी ई एन ए, ये क्या कहलाता है हमारा करंट, तो इसको हम कह सकते हैं आई सिंपली, और इसको L vector into V vector. यहाँ से हम अगर एफ निकालना चाहें तो देखिए इस टर्म को हम ले सकते हैं आई, तो इसकी जगह हम पुट कर देते हैं आई, और कितना एल क्रॉस वी वेक्टर। तो ये हमारा रिक्वायर्ड एक्सप्रेशन होता है किसके लिए, फोर्स के लिए, force on current carrying conductor placed in external magnetic field. तो एक्सटर्नल magnetic field में लगने वाला जो फोर्स होता है किसी conductor वो क्या होता है, आई एल क्रॉस बी। और आपको पता है वेक्टर क्वांटिटी की डायरेक्शन हम कैसे देते हैं, एल की तरफ आप राइट हैंड थंब रूल से एल की तरफ आप फिंगर्स कीजिए और बी की तरफ आप क्या कर दीजिए, टर्न कर दीजिए। एल की तरफ फिंगर को करके, मतलब अपने हाथ को इस तरीके से रखिए कि एल की तरफ फिंगर रहे और बी की तरफ आप क्या कर दीजिए, टर्न कर दीजिए। तो डायरेक्शन जो आएगी फोर्स की, वो थंब जो होगा वो डायरेक्शन बताएगा फोर्स की। फॉर एग्जांपल अगर हम इधर देखें तो एल की डायरेक्शन हमने करंट की डायरेक्शन मिलेंगे, तो एल की डायरेक्शन इधर और बी की डायरेक्शन ये, तो इधर से इधर को आप टर्न कर दीजिए तो जो आपका थंब आएगा वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में आएगा, तो फोर्स कैसा होगा, डाउनवर्ड डायरेक्शन में। क्लियर। तो L cross B vector F is equal to I L cross B, ये हमारा क्या होता है, रिक्वायर्ड फॉर्मूला फॉर फोर्स। या फिर हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, देखिए F equal to I L V sine theta, और थीटा हमारा किस किस के बीच में है, एन टू एन कैप। अगर वेक्टर फॉर्म में लिखना चाहें तो यहाँ से देखिए सब में क्या वेक्टर फॉर्म हम लगा देते हैं, क्योंकि हमने वेक्टर फॉर्म में ही लिया था फोर्स सब जगह। यहाँ भी कैसा लिया था वेक्टर फॉर्म में। अगर मैग्नीट्यूड लेते केवल तब हम वेक्टर ही लगाते। तो यहाँ से देखिए हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, I L V into sine theta N cap. N cap क्या है, परपेंडिकुलर वेक्टर एल और बी वेक्टर के। यहाँ से देखें इफ  conductor को हम जैसे फॉर एग्जांपल अगर magnetic field इस तरीके से है और conductor को भी हम इसी तरीके से प्लेस करते हैं इसी डायरेक्शन, मतलब ये एल वेक्टर और magnetic field बी दोनों कैसे हैं, पैरेलल, मतलब ठीक, या फिर एंटी पैरेलल हो, या फिर magnetic field क्या ऑपोजिट डायरेक्शन। तो if theta is equal to zero हो या फिर और 180, मतलब अगर conductor पैरेलल रखा हो या फिर एंटी पैरेलल रखा हो, चाहे magnetic field इधर हो इस डायरेक्शन में हो, चाहे इस डायरेक्शन में हो, मतलब थीटा 180 हो और 0 हो एल और बी के बीच, तब फोर्स देखिए क्या साइन 180 और साइन 0 की वैल्यू कितनी होती है, 0। देन फोर्स कितना हो जाएगा, देन नेट फोर्स कितना लगेगा conductor पर, 0। तो याद रखिएगा जब conductor पैरेलल और एंटी पैरेलल रखा होगा magnetic field के, तब जो नेट फोर्स होगा conductor पर लगने वाला वो कितना होगा, 0 होगा। ऐसे ही बात करें अगर if theta is equal to 90, that means जो conductor है हमारा वो magnetic field के कैसा रखा है, परपेंडिकुलरली। मान लीजिए ये conductor इस तरीके से रखा हुआ है, ये कितना एंगल बना रहा है, 90 डिग्री, तब हमारा जो फोर्स होगा एफ इज इक्वल टू, और वो मैक्सिमम होगा, और वो कितना होगा, आई बी एल। क्लियर। तो फोर्स कैसा होगा, मैक्सिमम वैल्यू होगी आई वी एल की, और जब पैरेलल और एंटी पैरेलल रखा होगा मतलब थीटा 0 और 180 होगा, तब फोर्स कितना लगेगा, 0। सो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको भी कर लीजिएगा आप बोर्ड के पॉइंट ऑफ व्यू से। Thank you so much for watching the video.